Hey guys, welcome back to our channel तो आज का हमारा वीडियो है मारूती सुजुकी बलीनो पर इस कार को लेकर कंपनी क्लेम कर रही है कि विदना मन्त नई बलीनो को 25,000 के आज़ पास बुकिंग मिल चुकी है अपने इस वीडियो में हम आपको इस कार के बारे में बताएंगे बताएंगे कि नई बलीनो में कौन-कौन से फीचर्स को अपडेट किया गया है तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं कार के एक्स्टीयर से नई मारूती सुजुकी बलीनो स्टाइल में और लुक्स में पहले से जादा अलग है पहले से जादा स्टाइलिश है इसके एक्स्टीयर में कंपनी ने अच्छे खासे बतलाव किये हैं इसके फ्रंट में दुबारा से तयार की गई ग्रिल, अपडेटिट बंपर और बंपर में लगे नई फॉग लैंप शामिल है इसके साथ ही फॉग लैंप का एक नया डिजाइन दिया गया है फ्रंट ग्रिल जो है वो पूरी दरा से क्रॉम से लेस है कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि मारुती बलीनो का जो पूरा फ्रंट लुग है वो पहले से जादा शार्फ और पहले से जादा वाइट है साइड प्रफाइल की बात करें तो नई बलीनो में 16 इंच के डायमंड कट अलोई वील्स मिलते हैं जो पुराने मॉडल के मुकाबले इस कार को जादा स्टाइलिश लुग देते हैं वही साइड में मोटी क्रोम की लाइन दी गई है जबकि C-Shaped Rear Bumper के साथ नई टेल Lamp का डेजाइन कार को जादा अग्रसिव बनाता है नई मारूती बलीनो के इंटीर को भी पूरी तरह से अपडेट किया गया है इस कार में पुराने मॉडल की तरह ही ब्लाक आउट केबिन दिया गया है हाला कि इसके seat को black वे blue dual tone में रखा गया है इसके dashboard में center console वे AC vents के पास silver accent का प्रियोग किया गया है जो dashboard को एक premium look देता है मारूती सुजू की बलीनो 6 रंग विकल नेकसा blue, pearl, optic white, metallic premium silver, red, grey और solid fair red में उपलब्ध है नई बलीनों में कुछ ऐसे features को भी शामिल किया गया है जो segment में पहली बार है और इन features में 360 degree view camera और एक HUD display शामिल है HUD display का button आपको driver के right hand side पे मिलता है जिसे आप press करके इस display की position set कर सकते हैं और इसे on और off भी कर सकते हैं नई बलीनों की second row में आपको अच्छा खासा head room मिल जाता है अच्छा खासा leg space दिया गया है इसके साथ ही second row में AC vents और mobile charging के लिए sockets भी मिलते हैं और अब बास सबसे बड़े बदलाव की इस car की जो height है वो company ने 5 mm तक कम कर दी है वही नई बलीनों का boot space 318 लीटर है जबकि पुरानी car में हमें जो boot space मिलता था वो 339 लीटर का था नई बलीनों में 1.2 लीटर का 4 सिलंडर dual VVT petrol engine मिलता है जो idle start stop technology से less है यह है engine 89 BHP की power और 113 NM का top generate करता है अगर engine के साथ मिलने वाले gearbox की बात करें तो यह 5 speed manual unit और AMT unit से less है वही mileage को लेकर company claim कर रही है कि नई मारूती Suzuki बलीनों 22.35 km पिल से 22.94 km पिल यानि के 22.35 km पर लीटर manual unit पर और 22.94 km पर लीटर AMT unit पर mileage देने में सक्षम है और अब फाइनली बात नई मारूती Suzuki बलीनों की pricing पर इस car को company ने 4 variant में launch किया है और इसके starting price 6.35 लेक हैं जो sigma वेके हैं अब ही top model की अगर मैं बात करूँ अब अपनी screen पर जो देख रहे हैं इस car के price है 9.49 लेक एक्स शोरूम प्रिदी नथे इस Bear प्रिदी प्रिदी